Hello and welcome to Unacademy. क्या हाल चाल है आप सभी के स्टूडेंट्स? आज unacademy इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आप unacademy को सब्सक्राइब करते हो तो आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। मेरे साथ साथ आपको इंडिया के बेस्ट एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। एक पूरी शानदार टीम है unacademy के पास जो फुल्ली कंपेटिबल है और पूर्ण योग्यताओं से युक्त है, जो आपको UPSC का सिलेक्शन कराने की पूर्ण योग्यताएं रखती है। मेरा नाम naveen tanwar है, 6 ईयर ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस है, 6 टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर हूँ, geography से मैंने मास्टर्स किया है और geography से ही यूजीसी नेट और जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूँ। आपको मेरी क्लासेस का पीडीएफ या आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन या मुझसे किसी भी तरह का इंटरेक्शन करना है, टेलीग्राम पे जाइए, unacademy underscore naveen Tanwar type कीजिए और मेरे इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ये देखो, ये शानदार कंक्लेव है। मैं आपको पिछले 2 दिन से रेगुलर बोल रहा हूं। कल 20 तारीख को, 21 तारीख को और 22 तारीख को ये कंक्लेव है। आप जान, चैंपियंस कंक्लेव। देखो, इस एग्जाम में मैंने बोला कि ये जानना जरूरी है कि हमें कब करना है, क्या करना है, कैसे करना है, स्ट्रेटेजी क्या हो, ओके, ये जॉब कैसी है, इसके चैलेंजेस कैसे है, उन सबको लेके unacademy का ये चैंपियंस कंक्लेव है। फॉर्मर ब्यूरोक्रेट्स, वर्किंग ब्यूरोक्रेट्स और अभी हाल फिलहाल में जो बच्चे 2020 में सेलेक्ट हुए वो रहेंगे और साथ के साथ आपके एडुकेटर्स रहेंगे, तो आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा इस session से। तो इसमें जरूर पार्टिसिपेट करना। अगर आपको एनरोल कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है। मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 आप इसमें लगा के, अगर आपसे कोई रेफरल कोड मांगा जाता है तो NAVEEN1 कोड लगा के इसमें एनरोल कीजिए। टॉपर्स, एजुकेटर और ब्यूरोक्रेट्स, 20 से 22 नवंबर के बीच आपका ये पूरा session रहेगा। आप इसे जरूर ज्वाइन करना। कंक्लेव के हाईलाइट्स होंगे कि क्या लाइफ में कोई प्लान बी होना चाहिए, तो आपके रिटायर्ड ias ऑफिसर है अमिताभ भट्टाचार्य जी बताएंगे कि लाइफ का प्लान बी होना जरूरी है, मतलब क्या UPSC के अलावा कुछ सोचने की जरूरत है। दूसरा, stepping out your comfort zone. हम सोचते हैं अपने कंफर्ट जोन में बना रहना चाहते हैं ना, नहीं नहीं बस 8 ही घंटा पढ़ेंगे, 6 ही घंटा पढ़ेंगे, 5 ही पढ़ेंगे, इतना ही पढ़ेंगे, इतना सोएंगे, इतना जागेंगे, इतना खाएंगे। अपना उस कंफर्टेबल जोन से बाहर निकलो। एक session इस पे होगा, qualities required to become an IAS officer when nation comes first, है ना। जब आप अपनी जॉब करते हो, ड्यूटी करते हो, नेशन पहले होता है आपके सामने। और फिर है क्या पीएसआईआर एक बेहतर ऑप्शनल है, उसको आप ले सकते हो। ये सब session होंगे। unacademy वापस से एक शानदार ऑफर लेके आया बेटा। unacademy हर हफ्ते कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए नया है। अभी है स्टैंड आउट। स्टैंड आउट कैसे? देखो, एक बच्चा वो है जो खुद से तैयारी कर रहा है, एक बच्चा वो है जिसके पीछे आपका मेंटोर है, एक जिसके पीछे गाइड है, एडुकेटर है उसको सपोर्ट करने के लिए। तो आपका जो Unacademy का नया ऑफर है 18 से 24 नवंबर के बीच, जो भी बच्चा आइकॉनिक जीएस लेगा, ओके, आइकॉनिक जीएस के साथ उसको मिलेगा एक्सपीरियंस्ड कोच मिलेगा, Unacademy आपको कोच देगा और साथ में आपका ऑप्शनल बिल्कुल फ्री, फ्री फ्री फ्री। सिर्फ जीएस का पैसा पे करना है, ऑप्शनल बिल्कुल फ्री है। एक साल वाला लोगे आइकॉनिक जीएस तो एक साल का ऑप्शनल फ्री, दो साल वाला आइकॉनिक जीएस लोगे तो दो साल वाला ऑप्शनल फ्री है, और तीन साल वाला आइकॉनिक जीएस लोगे तो तीन साल के लिए ऑप्शनल फ्री है। ऑफर लेकिन 24 नवंबर तक ही है। उसके साथ ही 18 से 24 नवंबर के बीच जो बच्चा ये देखो जीएस कॉम्बो लेता है, आइकॉनिक जीएस लेता है या आइकॉनिक कॉम्बो लेता है, इन तीनों में जो भी बच्चा लेता है उसको 21 टेस्ट ऑप्शनल के फ्री मिलेंगे, 80 टेस्ट उसको जनरल स्टडीज के फ्री मिलने वाले हैं। तो ये भी शानदार ऑफर है। कुल मिला के अगर ऑप्शनल की और जीएस की टेस्ट सीरीज देखें 45,000 उसका प्राइस है, ये बिल्कुल फ्री मिल रही है जीएस कॉम्बो, आइकॉनिक जीएस और आइकॉनिक कॉम्बो के साथ। शानदार है। 24 नवंबर से नया बैच शुरू हो रहा है 2022 के लिए, 2023 के लिए। जिसको सिर्फ जनरल स्टडीज का सब्सक्रिप्शन लेना है, ये आपके सामने डिटेल्स है। प्लस में सिक्स मंथ से थ्री ईयर है, लेकिन जब भी ले एक या दो साल का लेना, इधर भी मेरा कोड लगाओगे NAVEEN1, मेरी मेंटरशिप, उसके साथ साथ आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। आइकॉनिक में भी एक साल, दो साल, तीन साल, NAVEEN1 कोड लगाओगे, अगेन मेरी मेंटरशिप और टेन परसेंट का डिस्काउंट है। भूगोल अगर आपका वैकल्पिक विषय है geography, तो आप मेरे से पढ़ सकते हैं। मॉर्निंग 9 AM geography optional का बैच शेड्यूल्ड है मेरा, उधर आके देख सकते हैं। 48 लेक्चर हो चुके हैं geography ऑप्शनल के। आ, जो बच्चा ज्यादा लेट ना करे, ओके, तो ज्वाइन करे। एक साल, दो साल, तीन साल को भी कोई भी ले, मेरा कोड NAVEEN1 लगाओगे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। geography जीएस मेंस की हमारी ये सीरीज है। अभी देखते हैं आपके क्या हालचाल है, क्या हाल है आपके, बताओ मुझे। बच्चे बोल रहे हैं कि सर आज हम कुछ अच्छा और नया पढ़ने वाले हैं, मजा आने वाला है, बहुत ही शानदार पढ़ाई होगी, टेंशन ना लो। हर session अपना यूनिक रहता है, आज और भी आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा।
तो हम मेंस कर रहे हैं, geography जीएस मेंस है हमारा। आज हम करेंगे smart cities. Smart cities UPSC, uh, question पूछ चुका है जनरल स्टडीज जीएस पेपर वन में, जी, जीएस पेपर थर्ड में भी पूछ चुका है। इनफैक्ट इस पे ऐसे भी आ सकता है, इस पे केस स्टडी भी आ सकता है। ओके, एक काफी मतलब आपने बहुत सुना होगा यार, smart city, smart city, smart city, कौन है ये स्मार्ट सिटी, है ना? तो स्मार्ट सिटी के बारे में जानते हैं। पहले क्वेश्चन देखो, यूपीएससी क्या पूछा है, 2019 या 18 में पूछा है ये, भारत में नगरीय जीवन की गुणवत्ता की संक्षिप्त पृष्ठभूमि के साथ स्मार्ट नगर कार्यक्रम के उद्देश्य और इसकी रणनीति बताइए। कहता है with a brief background of quality of urban life in India, Bharat में वर्तमान में जो अर्बन इंडिया की जो क्वालिटी है उसके बारे में बताते हुए आपको बताना है introduce the objectives and strategy of smart cities programme. Bharat में स्मार्ट सिटी कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है और इसकी रणनीति क्या है। अभी तो हमें इतना ही पता है, 2015 में लॉन्च किया था, शहरों को सब कुछ स्मार्ट कर देंगे, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ले आएंगे, लेकिन एक्चुअल ये है क्या, करना क्या चाहते हैं, ये जानना जरूरी है। सरकार का बहुत ज्यादा फोकस है आपके इस प्रोजेक्ट पे। फिर एक और क्वेश्चन इसने पूछा था, स्मार्ट नगर, अगर आप स्मार्ट सिटीज बनाना चाहते हैं तो वो स्मार्ट विलेज के बिना जीवित नहीं रह सकते। यानी कि स्मार्ट सिटीज को अगर सरवाइव कराना है तो उसके पीछे स्मार्ट विलेजेस भी बनाने होंगे आपको। और ग्रामीण नगरीय एकीकरण की पृष्ठभूमि में गांव और शहरों के इंटीग्रेशन की जो पृष्ठभूमि है उस, उसको ध्यान में रखते हुए आपको इस पे चर्चा करनी होगी, है ना। छोटा सा क्वेश्चन है, गंभीर बहुत है, लेकिन चले तो आपको कुछ समझ में आया। ए वाला जो क्वेश्चन है पहले कि आपको आपका जो अर्बन सिटी, इन दिनों जो आपके अर्बन सेंटर्स है उसमें क्वालिटी ऑफ लाइफ क्या है उसके बारे में बताओ। तो बात करते हैं स्मार्ट सिटीज प्रोग्राम के बारे में। चलो मैं आपसे एक बात बोलता हूं, देखो एक कहानी सुनते हैं, छोटी सी प्यारी सी कहानी के जरिए ये ये कंसेप्ट ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। आप स्टूडेंट हो या आपके घर में कोई आपका भाई, पिता, भाई, बंधु, दूर रिश्तेदार, दोस्त कहीं ना कहीं काम करने के लिए किसी शहर की ओर जाता है, है ना। वो शहर में जाएगा, जाते ही उसको क्या चाहिए? देखो अगर वो उसने कोई वो एम्प्लॉय है, किसी कंपनी में काम करता है, उसको सबसे पहले जाते ही नीड किस चीज की होगी? अच्छा रहने की व्यवस्था हो। रहने की जरूरत है या नहीं? चलो फिर वो सोचेगा पीने का पानी, अच्छा खाना मिल जाए, वो व्यवस्था हो, बहुत अच्छी बात है। अरे यार सुबह ऑफिस भी जाना है, अच्छा ट्रांसपोर्टेशन हो, वो भी ठीक है, है ना। बिजली की भी व्यवस्था हो। अब ऑफिस का कल्चर है, घर पे आके खाना नहीं बना सकता, तो बाकी अच्छा जो आपका खान पान के जो स्टैंडर्ड्स है वो बहुत अच्छा है। कभी देर रात घर छोड़ के गया हूं, है ना, शहर में गया हूं, कभी तबीयत खराब हो जाए, अच्छा हॉस्पिटल भी होना चाहिए, सब कुछ चाहिए उसको। तो आप एक चीज ध्यान रखो, अगर आपने अच्छा शहर बना के दिया, याद रखना इस बात को, जॉन गैल का एक बहुत फेमस स्टेटमेंट था, अगर आपने अच्छा शहर बना दिया तो वो आपका अच्छा जीवन बना देगा। अच्छा शहर अच्छा जीवन बनाता है, अच्छा शहर आपकी लाइफ को शेप देता है। कल कोई मैं कहूं चलो आपका कोचिंग का इंडस्ट्री, मेरे को कोचिंग पढ़ने के लिए जा रहे हो, चलो कोचिंग को छोड़ो, आप किसी कॉलेज में जा रहे हो, दिल्ली में गए किसी कॉलेज में या इंडिया के किसी भी सिटी में बहुत अच्छा कॉलेज है, सिर्फ क्या कॉलेज के सहारे जाओगे वहां पे? वहां ये नहीं देखोगे खान पान कैसा है, हवा कैसा है, पता चले सोलह सौ है ना एयर क्वालिटी है, एक्यूआई है सोलह सौ, मतलब सोलह सौ प्लस है एक्यूआई। ओके, वहां जो वाटर मिलता है हाईली पॉल्यूटेड है, हाईली पॉल्यूटेड है। ओके, वहां पे बहुत ज्यादा आ, क्या है, आ, सेफ्टी के मेजर्स बहुत कमजोर है, सेफ्टी का कोई नामो निशान नहीं, सड़क पे चलते हुए आपके साथ कुछ भी हो सकता है। तो क्या सिर्फ पढ़ाई के सहारे चले जाओगे आप उस शहर में? बताओ। तो अच्छा शहर होगा तो आपको अच्छा भविष्य बना के देगा। और आज जो हमारे शहर जिन समस्याओं का सामना कर रहे हैं, जैसे 2021 की अगर मैं सेंसस की, 2011 का सेंसस के अनुसार ऑलमोस्ट लगभग 30, 31% पॉपुलेशन हमारी शहरों में रहती है, 31% पॉपुलेशन शहरों में रहती है। और अनुमान है कि 2030 तक देश की 50% आबादी आपकी शहरों में रहेगी। ये आबादी आपकी शहरों में रहने वाली है। <clears throat> और वर्तमान में हमारे शहर पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है, वाटर क्वालिटी, पीने के पानी की समस्या, ट्रांसपोर्टेशन वो प्रॉब्लम है, ट्रैफिक जैम की समस्या है, गंदी बस्तियां है, है या नहीं है, स्वच्छता की समस्या है, सुरक्षा की समस्या है।
अपशिष्ट वेस्ट मैनेजमेंट का इश्यू है, गवर्नेंस भी बहुत सारे पैरामीटर पे ढंग से काम नहीं करना। तो अगर हमारा 50% पॉपुलेशन आने वाले 10 सालों में शहरों में रहने वाला है और शहर पे ही हमारा जीवन निर्भर करने वाला है, हमारा क्वालिटी ऑफ लाइफ जितना ज्यादा अच्छा शहरों में होगा उतना ही अच्छा हमारा भविष्य भी होगा। तो स्मार्ट सिटी प्रोग्राम क्या कर रहा है? इन सारी कमियों को, ये जो सारी समस्याएं हैं, इनको ध्यान में रखते हुए आपको एक सॉल्यूशन दे रहा है स्मार्ट सिटी। वो स्मार्ट इसलिए उसको बोला जा रहा है कि वो स्मार्ट है, आपकी लाइफ की क्वालिटी को बढ़ाने में योगदान देता है। वो स्मार्ट इसलिए है वहां का एनवायरनमेंट अच्छा है। वो स्मार्ट इसलिए है क्योंकि वहां पे इकोनॉमिक एक्टिविटीज बहुत अच्छे से कंडक्ट हो रही है। तो स्मार्ट सिटी एक सॉल्यूशन है अर्बन प्रॉब्लम्स का। बताओ समझ आया ये पॉइंट? ये बात समझ में आई या नहीं? जल्दी से बताओ, ये पॉइंट क्लियर होगा तभी आगे चलेंगे। आ गया, अब चलते हैं। अब अब स्मार्ट सिटी प्रोग्राम देखो, जैन गेल क्या बोलते हैं। जैन गेल है ना, दुनिया के बहुत बड़े, दुनिया के बहुत, आप गूगल करोगे पता चल जाएगा जैन गेल क्या है। एक डेनिश आर्किटेक्चर है और अर्बन डिजाइन कैसा, शहरी शहरी डिजाइन कैसा हो सिटी का, उसके दुनिया के सबसे फेमस ये आर्किटेक्चर है। इन्होंने बोला वी शेप सिटीज, हम शहरों को आकार देते हैं और शहर आकार देते हैं हमें। We shape cities and they shape us. अगर कभी भी कोई केस स्टडी आ जाए, कोई जीएस में कोई क्वेश्चन लिखना पड़े, कोई एसए में कुछ लिखना पड़े, लिखना बेटा, बहुत शानदार लाइन है जैन गेल की, we shape cities and they shape us. हम शहरों को आकार देते हैं और शहर हमारे जीवन को आकार देते हैं, जो मैंने आपको कहानी सुनाई अभी। नन। तो जैन गिल का ये अभी देखो क्या कहते हैं, शहर बेसिकली बताते हैं शहर है लोगों का संगम, है ना, संगम है, नगरी जगह जगह से आएगा, एक राज्य से दूसरे राज्य से, गांव से, शहर से, है ना, सब अर्बन सेंटर से, विदेशों से, सारी दुनिया के लोग आते हैं। संगम है ये, है ना, लोगों का संगम है, मेला है, जहां लोग रहते हैं, एक दूसरे से मिलने आते हैं, विचारों का आदान प्रदान करते हैं, आजीविका कमाते हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, अन्य सेवाओं तक पहुंचते हैं और अच्छी गुणवत्ता वाले जीवन का आनंद लेते हैं। ये है हमारा शहर। शहर की इमेज क्या है? शहर की इमेज क्या है? ये सब है। संगम, लोग मिलेंगे, तरह तरह के मिलेंगे, डिस्कशंस होंगे, विचार एक्सचेंज करेंगे, कल्चर एक्सचेंज करेंगे, सोशल वैल्यूज एक्सचेंज करेंगे, अपनी आजीविका कमाएंगे, मनोरंजन करेंगे। ओके, बाकी जिसको जो करना है करो। तो लोग क्या है, यानी कि अल्टीमेटली शहर बसाए गए हैं लोगों के लिए। सेंटर में कौन है? अर्बन के, मतलब ये अगर अर्बन है, इसके सेंटर में बैठा है इंसान, लोग बैठे हैं, पीपल बैठे हैं, लोग बैठे हैं इसके केंद्र में, यानी कि लोगों को ध्यान में रखकर ही शहर बसाए जा रहे हैं। इसलिए शहरों को अपने लोगों के लिए काम करना चाहिए। यह बोला जा रहा है कि शहर लोगों के लिए बसाए जा रहे हैं, इसलिए शहर का प्राथमिक उद्देश्य है कि वो लोगों के लिए काम करे। चले बेटा, इतना हाई क्वालिटी कंटेंट आज आपको स्मार्ट सिटी पे मिलने वाला है ना, ठीक है। थोड़ा बहुत मैंने जैन गिल को पढ़ा, उसके बाद स्मार्ट सिटी के ऊपर तकरीबन 160 पेज का गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है जिसको पढ़ के आज का पूरा कंटेंट आया। एक बहुत अच्छी रिपोर्ट पढ़ी कि स्मार्ट सिटीज के सामने हमारे चैलेंजेस क्या है, हमें करना क्या होगा, फाइनली हमें करना क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट session है और UPSC का क्वेश्चन तो ऐसे ही लड़ जाएगा। अभी पढ़ते जाओगे ना आपको लगेगा UPSC ने तो टेन परसेंट भी नहीं पूछा जितना हम जान चुके हैं उसका। एक एक लेक्चर में तो सबसे पहले बात है स्मार्ट सिटीज है क्या। अगर आपसे पूछे कि स्मार्ट सिटी है क्या, कैसे डिफाइन करोगे? एक ऐसा शहर जो लिवेबल है, रहने लायक है, रहने योग्य है, सस्टेनेबल है, टिकाऊ है। ऐसा नहीं कि 10 साल चलेगा, 20 साल चलेगा, उसके बाद खत्म, वो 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 चरमरा जाएगा, ऐसा नहीं। टिकाऊ होगा, उसकी समृद्ध अर्थव्यवस्था होगी, थ्राइविंग इकोनॉमी है, जो अपने लोगों को, शहर के लोगों को, उनके विविध हितों को आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज देता है। आप शहर जाते हो, आप में से कोई ना कोई गया होगा ना कभी ना कभी शहर, अक्सर जाते ही रहते होंगे। आपके विकल्प है शहरों में, आप जो चाहते हो आपको वो मिलता है। आपको कार खरीदनी है, आपको शॉपिंग करनी है, आपको मेडिकल फैसिलिटी चाहिए, एजुकेशन फैसिलिटी चाहिए, वो आपको ऑप्शन देता है सिटी। तो क्या है, एक ऐसा शहर होगा स्मार्ट सिटीज जो रहने लायक होगा, सस्टेनेबल होगा, थ्राइविंग इकोनॉमी होगी उसकी, जो अपने लोगों के डाइवर्सिफाइड जो इंटरेस्ट है उसको आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारे अपॉर्चुनिटी देता है।
समझ में आ रहा है आपको? जल्दी से बताओ, समझ में आ रहा है? चले अभी देखो, तो ये देखो क्या है स्मार्ट सिटी। स्मार्ट सिटी क्या है बेटा? देखो स्मार्ट सिटी, देखो इसको, इस डायग्राम को अच्छे से देखो। स्मार्ट सिटी बनाना अगर एग्जाम में आएगा ये डायग्राम बनना जरूरी है। स्मार्ट सिटी देखो, स्मार्ट सिटी के अंदर है लिवेबिलिटी, जीवन योग्य होता है वो। उस स्मार्ट सिटी के अंदर इकोनॉमिक एबिलिटी होती है, लोगों को व्यवसाय की आजीविका को पूरा करने की क्षमता देता है। ये सस्टेनेबिलिटी होती है, यानी कि वो लंबे टाइम तक उसका एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्शन क्या होगा, पर्यावरण बनाम विकास नहीं, पर्यावरण और विकास दोनों हाथ में हाथ डाल के आगे बढ़ेंगे, दोस्त बन के। तो यानी कि पीपल, एनवायरनमेंट एंड इकोनॉमी, ये है आपका स्मार्ट सिटी। यहां सेंटर में बैठा है आपका स्मार्ट सिटी। स्मार्ट सिटी लोगों की जरूरतों को, अर्थव्यवस्था की जरूरतों को और एनवायरनमेंट की जरूरतों को सबको पूरा करते हुए लिवेबिलिटी, इकोनॉमिक एबिलिटी और सस्टेनेबिलिटी, वही जीने योग्य है, आर्थिक रूप से समृद्ध है और टिकाऊ है आपका स्मार्ट सिटी। बना लोगे इस डायग्राम को? अभी देखते हैं अब ये क्या कहता है। ये देखो लिवेबिलिटी को कैसे डिफाइन कर रहा है, मैं हिंदी में बता दूंगा, अभी सरकारी डॉक्यूमेंट है, उसकी ब्यूटी मैं नहीं खोना चाहता। ये कितना शानदार लिखा है, मैं हिंदी में डिफाइन करूंगा बेटा, कोई दिक्कत नहीं, पर इतनी खूबसूरत लाइनें हैं ना, ये कैसे बदल दूं मैं इनको। देखो क्या लिखा है, enhancing aspect of social wellbeing, सामाजिक कल्याण के जितने भी पक्ष है उनको बढ़ाते हुए, a city that enables citizens to live a decent life, आपको एक बेहतर और एक अच्छा जीवन जीने के लायक बनाता है। जैसे बेसिक सर्विसेज होती है, साफ आपकी सुरक्षित आपकी सड़कें होती है, पब्लिक स्पेस होता है, आप घूमना फिरना चाहो, पार्क में जाना चाहो वो मिलेगा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट होता है, फैसिलिटी फॉर हेल्थ होती है, एजुकेशन होता है, रिक्रिएशन मनोरंजन के लिए फुल अवसर होते हैं, आनंद के फुल अवसर होते हैं, place of historical and cultural significance होते हैं, वो होती है लिवेबिलिटी, रहने योग्य वो शहर होता है जिसके अंदर ये सब कुछ हो। तो स्मार्ट सिटी आपके शहरों को रहने योग्य बनाती है, लिवेबल बनाती है। पहला पक्ष हुआ लिवेबिलिटी।
दूसरा, इकोनॉमिक एबिलिटी से क्या मतलब है? उस स्मार्ट सिटी का इकोनॉमिक एबिलिटी होता है तो ensuring that the city is good place, शहर इतना अच्छा स्थान है किस कार्यों के लिए? आपका व्यवसाय करने के लिए, लोगों को बहुत सारी तरह की जॉब प्रदान करता है, सस्टेन्ड टिकाऊ आर्थिक गतिविधियां होती है, निवेश होता है, है ना, लोकल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं हम, है ना, लोकल ही कौशल का इस्तेमाल करते हैं। तो मांग को ध्यान में रखते हुए बहुत सारा तरह का हमने जॉब प्रोवाइड किया, हमने गुड प्लेस है आपके बिजनेस एक्टिविटी को करने का, ओके, इन्वेस्टमेंट है, लोकल रिसोर्स, लोकल स्किल, सब कुछ यूज होता है आपका। ये है आपका इकोनॉमिक एबिलिटी। तो जिसके अंदर लिवेबिलिटी हो, जिसके अंदर इकोनॉमिक एबिलिटी हो, और तीसरा जिसके अंदर सस्टेनेबिलिटी हो। ये लो, मेंटेन सस्टेनेबिलिटी का मतलब है टिकाऊ, टिकाऊ है वो। टिकाऊ कैसे है? बैलेंस मेंटेन करता है between natural and built ecosystem. आपका जो प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र है और जो इंसानों ने सड़कें, भवन, ग्रिड, एनर्जी, वो जो स्टैब्लिश किया है, ओके, तो उनके बीच में एक बैलेंस को मेंटेन करता है और बहुत सारे ऐसे इश्यूज जो शहर सामना कर सकते हैं उनका एक समाधान भी करता है। कैसे? टेम्परेचर, आपका अर्बन हीट आइलैंड एक इश्यू है आपका, डिट्रॉइंग एयर क्वालिटी, आपका खराब वायु गुणवत्ता, फ्रीक्वेंट फ्लड आती है, फ्लड देख सकते हो मुंबई में, चेन्नई में, ओके, ड्रॉट का समस्या है, और अर्बन बायोडाइवर्सिटी का डिक्लाइन नहीं होता किसमें? सस्टेनेबिलिटी। तो यही है आपका, ये देखो, ये है आपका स्मार्ट सिटी, लिवेबल है, इकोनॉमिक एबिलिटी है उसके पास, और जो सस्टेनेबिलिटी है। तो अगर अब कभी भी आपसे UPSC या स्टेट सर्विस आपसे स्मार्ट सिटी की डेफिनेशन पूछता है तो ये मत बोलना वो स्मार्ट होता है, है ना, तरह तरह की सुविधाएं होती है, बिजली की व्यवस्था, सब कुछ स्मार्ट होता है, आईसीटी का इस्तेमाल होता है। हल्की बातें हैं बेटा। लिखो, एक स्मार्ट शहर वह है जो वहां रहने वाले लोगों के लिए लिवेबल है, इकोनॉमिक एबिलिटी होती है और सस्टेनेबिलिटी होती है, रहने योग्य, आर्थिक रूप से समृद्ध और टिकाऊ शहर होता है स्मार्ट सिटी। ये डेफिनेशन में डाल सकते हो आप। अभी आया समझ में? जल्दी से बताओ, समझ में आया?
डन, बहुत ही बढ़िया, शानदार। एक बार देख लेता हूं पिक्चर क्वालिटी, समझ गए। आ जाओ। अब स्मार्ट सिटी मिशन क्या था, एससीएम बोलते हैं इसको हम, स्मार्ट सिटीज मिशन। थोड़ा सा सरकारी बात भी कर लेते हैं। भारत सरकार ने 2015 में स्मार्ट सिटी मिशन को लॉन्च किया था। स्मार्ट सिटी मिशन क्या था, कौन सा मंत्रालय? Ministry of housing and urban affairs, आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय, और सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, है ना, एक साथ मिलके इसमें ज्वाइंट एफर्ट लगा रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा, एक केंद्र प्रायोजित योजना है ये आपकी, केंद्र प्रायोजित योजना है, केंद्र प्रायोजित योजना है, केंद्र प्रायोजित है, यानी कि राज्य सरकारें भी इसमें कंट्रीब्यूट करेगी। उद्देश्य क्या है? शहर के कार्यों को एकीकृत करना, दुर्लभ संसाधनों का अधिक कुशलता से उपयोग करना और नागरिकों के जीवन की गुणवत्ता, ये देखो बेटा, जीवन गुणवत्ता को बेहतर करना। ये सेंटर में मैंने बोला ना, जॉन गेल क्या कहते हैं, देखो बेटा जॉन गेल का स्टेटमेंट याद रखना, ये वाला मैं मैं रिकमेंड करूंगा, अगर एग्जाम में आए लिखो आप इसको, इसको लिखना बेटा। ये we shape cities and they shape us, कहते हैं लोग किसी भी शहर के, मैं तो कह रहा हूं दुनिया के किसी भी सिस्टम के सेंटर में इंसान ही तो है। साध्य कौन है भाई? साध्य इंसान है, सब कुछ इंसानों के लिए ही तो हो रहा है। तो यही कह रहे हैं शहर भी बनाए जा रहे हैं तो इंसानों के लिए बनाए जा रहे हैं, स्मार्ट सिटी बन रहा है तो लोगों के लाइफ में क्वालिटी लेके आना चाहता है, ये जीवन गुणवत्ता को बेहतर करना चाहता है स्मार्ट सिटी, सॉल्यूशन देना चाहता है आपकी लाइफ में जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन है स्मार्ट सिटी। तो उद्देश्य समझ में आ गए हमें, गुणवत्ता में सुधार करना। फिर देखो केंद्र प्रायोजित योजना है, सेंटर और स्टेट्स दोनों कंट्रीब्यूट करेंगे, सेंटर प्लस स्टेट दोनों मिलके काम करेंगे। पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट भी देगा कुछ फंड और स्टेट सरकारों को भी अपनी ओर से भी लगाना होगा। दूसरा, शहर की सेफ्टी को सुधारना। सेफ्टी अपने आप में एक बहुत बड़ा इश्यू है शहरों में। नागरिक आदमी, देखो कोई शहर जाता है, भाई मैं अपने गांव से उठ के अगर शहर गया तो मैं अपने साथ अपने गांव के 10-12 लोगों को लेके गया हूं क्या? भाई आपकी बहन, हमारी बहनें, हमारे घर की फीमेल जो हमारे मेंबर्स होते हैं वो शहरों में जाती है, 10-20 लोगों को बॉडीगार्ड लेके चलते हैं क्या? भाई किसी के घर वाले इतने अमीर है वो भेज सकते हैं तो चलेंगे। तो बाकी तो किस पे है? शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर पे ही डिपेंड है। शहर का जो गवर्नेंस है, वहां पे जो व्यवस्था है, उसी पे ही हमारी सुरक्षा टिकी हुई है, है ना।
तो वो शहर की सुरक्षा व्यवस्था में सुधार लाना है, चाहे सोशल सिक्योरिटी हो चाहे फिजिकल सिक्योरिटी हो। दूसरा, जो नगर पालिका की सर्विसेज है, नगर पालिका जो सर्विसेज देती है उनकी एफिशिएंसी को बेटर करना चाहती है सरकार। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करके शहर को जीवंतता, उसको व्यवहारिकता और उसको स्थिरता बढ़ाना चाहती है। वो चाहती है वो सस्टेनेबल हो, वो लिवेबल हो, है ना, वो व्यवहारिक हो, जिसलिए शहर बनाया गया, आर्थिक गतिविधियों का केंद्र है। इसे शुरू में जब 2015 में लॉन्च किया गया था, वो 2019-20 तक पूरा करने का लक्ष्य था। हमने बोला 100 स्मार्ट शहर बनाएंगे, लेकिन नहीं पूरा हुआ। वो क्यों पूरा नहीं हुआ, क्या समस्या है, वो आज हम डिस्कस करेंगे। अभी हमने इसको बढ़ा दिया, डन। अब स्मार्ट सिटी के चार पिलर है, फोर पिलर है स्मार्ट सिटीज के है हमारे फोर पिलर। तो बेसिकली फोर पिलर कौन से है? सामाजिक इंफ्रास्ट्रक्चर, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, दूसरा है फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, तीसरा है इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, और उसके बाद है गवर्नेंस, इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर, इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर, या आप इसको बोल सकते हो गवर्नेंस। तो गवर्नेंस अपना एक मुद्दा है, बेहतर गवर्नेंस होगी स्मार्ट सिटीज नहीं चलेगी। आज बताऊंगा कि गवर्नेंस के इश्यू की वजह से हमारी स्मार्ट सिटीज को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। तो गवर्नेंस है, economic activity, physical infrastructure, social infrastructure, ये चारों है इसके अंदर, पिलर है ये। आ जाओ, अभी ये क्या कह रहा है, जो हमने स्मार्ट सिटीज के अंदर हमने जिन शहरों को चुना था, जो शहर हमने चुने थे स्मार्ट सिटीज के अंदर, तो दो प्रकार का विकास करना था। आपने सुना होगा, आप अपना स्टेट का कोई स्मार्ट सिटी याद करो, है ना। जैसे मैं मेरे स्टेट का याद करूं तो कोटा हुआ, अजमेर हुआ, जयपुर हुआ, उदयपुर हुआ, है ना। ये आपके मेरे मेरे राज्य के ये स्मार्ट सिटीज है। आपके राज्य का भी कोई स्मार्ट सिटी होगा, पुणे होगा, है ना, दिल्ली एनसीआर होगा, साउथ का कोई स्टेट, उत्तर प्रदेश का, बिहार का, मध्य प्रदेश का कोई ना कोई तो चुना गया होगा ना। अपने अपने स्टेट का एक एक स्मार्ट सिटी लिख के बताओ मुझे। कानपुर, लखनऊ, हाँ ठीक है, यूपी वाले बता रहे हैं सर कानपुर लखनऊ, ओके कानपुर लखनऊ। और बताओ आपके राज्य के स्मार्ट सिटीज के नाम बताओ मुझे। इंदौर बता रहे हैं एमपी वाले, इंदौर बता रहे हैं। चलो दो चार दस तो ऐसे ही याद हो जाएंगे। पुणे, ओके पुणे बता रहे हैं, बनारस, भागलपुर, मुंबई, ग्वालियर, बहुत अच्छा, रांची, जमशेदपुर, बहुत ही बढ़िया, उत्तराखंड वाले भी बता रहे। तो इसने कहा जो आपका शहर चुना गया कि हमें इसको स्मार्ट बनाना है। स्मार्ट बनाने का मतलब समझ गए बेटा? स्मार्ट बनाने का मतलब समझे? स्मार्ट बनाने का मतलब वही है, लिवेबिलिटी होगा, लिवेबल होगा, इकोनॉमिकली वायबल होगा, इकोनॉमिक पक्ष है उसका, और सस्टेनेबल होगा। यानी कि उस शहर को हमें रहने योग्य आर्थिक गतिविधियों का केंद्र और टिकाऊ बना के रखना है। तो कह रहे इसके लिए हमारे पास दो तरह के दो तरह के डेवलपमेंट करते हैं। हमारी जो स्ट्रेटेजी है, हम करने क्या वाले हैं, मतलब स्मार्ट सिटी की स्ट्रेटेजी क्या है। स्ट्रेटेजी ये है, दो तरह का यहां डेवलपमेंट करेंगे। पहला है एरिया बेस्ड डेवलपमेंट, क्षेत्र आधारित विकास है, क्षेत्र आधारित विकास। इसमें हम करते हैं रीडेवलपमेंट, रीडेवलपमेंट सबका मतलब बताऊंगा, रेट्रोफिटिंग, रेट्रोफिटिंग, तीसरा है ग्रीन फील्ड। मतलब जो आपका क्षेत्र आधारित विकास है उसमें हमारे तीन कंसेप्ट है। पहला कंसेप्ट है रीडेवलपमेंट, दूसरा कंसेप्ट है रेट्रोफिटिंग, तीसरा है ग्रीन फील्ड। इनके लिए निर्दिष्ट आकार के क्षेत्र का चयन किया जाता है। मतलब अगर आपको रीडेवलपमेंट करना है, रेट्रोफिटिंग करना है या ग्रीन फील्ड करना है, तो आपको एक पर्टिकुलर एरिया आइडेंटिफाई करना होगा कि भाई मुझे इस शहर के इस पांच किलोमीटर के क्षेत्र का मुझे क्या करना है, रेट्रोफिटिंग करना है या रीडेवलपमेंट करना है। जैसे मुंबई में भिंडी बाजार का नाम सुना होगा आपने, भिंडी बाजार है ना, ओके। तो एक पर्टिकुलर एरिया आइडेंटिफाई करेंगे। दिल्ली में नगरपालिका का कोई क्षेत्र पकड़ लिया, भाई उधर सुधार करते हैं, है ना, चांदनी चौक वाला क्षेत्र पकड़ लिया हमने, है ना। तो क्षेत्र आधारित विकास में तीन काम करेंगे, पुनर्विकास, रेट्रोफिटिंग और ग्रीनफील्ड विकास। क्या है, एक एक का मतलब देखते हैं। तो उदाहरण दे रहा है पहले कि जैसे कंप्लीट दिल्ली को नहीं पकड़ा हमने, क्षेत्र आधारित दृष्टिकोण में कंप्लीट दिल्ली कवर नहीं किया हमने। इसने बोला राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के कुल क्षेत्रफल है चौदह सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, लेकिन उसमें से केवल दो वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र क्या हुआ, नई दिल्ली नगर परिषद का जो उसके द्वारा प्रशासित किया जा रहा था उसका चयन किया गया। चेन्नई में भी करीब सात वर्ग किलोमीटर में फैले ट्रांसपोर्ट नगर इलाके का चुनाव किया गया। जो क्षेत्र आधारित दृष्टिकोण है पूरे शहर को कवर नहीं करता, पर्टिकुलर एरिया को आइडेंटिफाई करेगा, उसका रीडेवलपमेंट करेगा, उसका रेट्रोफिटिंग करेगा या वो ग्रीनफील्ड करेगा। क्षेत्र आधारित दृष्टिकोण याद आएगा? जल्दी से बताओ, फटाफट देखो इसको, बताओ मुझे।
ठीक है, अभी देखो पहले होता है रीडेवलपमेंट। क्या होता है ये देखो, रीडेवलपमेंट पुनर्विकास करते हैं हम एरिया बेस्ड अप्रोच में। पुनर्विकास का तात्पर्य है मौजूदा क्षेत्र है आपका, सपोज करो ये मुंबई का भिंडी बाजार है, सच में ये भिंडी बाजार ही है मुंबई का। इन्होंने बोला भिंडी बाजार का हम क्या करेंगे, रीडेवलपमेंट करेंगे। भिंडी बाजार का रीडेवलपमेंट करना कि अभी देखो नीचे दुकानें हैं, फिर कुछ दुकानें, फिर ऊपर लोग बाग रह रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, एक काम करो इसको तोड़ दो, ओके, और इसको दोबारा से रीडेवलप करके इसमें कन्वर्ट करो। तो मौजूदा निर्मित क्षेत्र को तोड़ देंगे और एक नया लेआउट बनाएंगे। विकास के इस रूप का उदाहरण है मुंबई का भिंडी बाजार, है ना। भिंडी बाजार का पुनर्निर्माण किया। दिल्ली में पूर्वी किदवई नगर का भी हमने रीडेवलपमेंट किया। तो इसको हम नए लेआउट में कन्वर्ट करेंगे। पुराने वाले को तोड़ना है, नए वाले में कन्वर्ट करना है। कैसे? देखो ये है आपका भिंडी बाजार, नजर आ रहा है आपको? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। ये भिंडी बाजार है, ये भिंडी बाजार नजर आ रहा है। अब इन्होंने कहा है भिंडी बाजार का पुनर्विकास करना है। पुनर्विकास, बेटा जो शब्द है ना भारी भरकम शब्द है, जब तक अच्छे अच्छे शब्द नहीं लिखोगे, ये redevelopment, retrofitting, green field, liveability है ना, इकोनॉमिक एबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी, तब तक इसका मतलब आप स्मार्ट सिटीज को समझे ही नहीं। अगर ये शब्द आपकी लैंग्वेज में नहीं आ रहा, इसका मतलब नहीं, बस पढ़ लिया है कहीं से और लिख दिया आपने। इन शब्दों की गहराई को समझेंगे तब बार बार निकल के आएंगे आपके अंदर से। अभी आपके अंदर से खुद से ही निकल के आएगा पुनर्विकास। तो ये हमने भिंडी बाजार को देखो कैसा था, इसको हम तोड़ के इन्होंने बोला ऐसा लेआउट लेके आएंगे, मतलब प्रपोजल है, ये रीडेवलपमेंट हुआ। वही देखो बीच में ये पुरानी इमारत, साइड में बिल्डिंगें, यहां पे दुकानें, इसको किसमें, ये देखो ये पूरा ऐसा हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, ये हुआ रीडेवलपमेंट। सेकंड है रेट्रोफिटिंग। रेट्रोफिटिंग में क्या कहते हैं, जो मौजूदा क्षेत्र है ना, जो मौजूदा एरिया है, उसको तोड़ेंगे नहीं, उसका ही अपग्रेडेशन करेंगे, रेट्रोफिटिंग। रेट्रोफिटिंग दूसरी ओर है रेट्रोफिटिंग, मौजूदा निर्मित क्षेत्र का ही उन्नयन करना है। मौजूदा संरचना बरकरार रहती है, मतलब ढांचा वही रहेगा, है ना, और उसके ऊपर नया काम करना है, वो कहलाता है रेट्रोफिटिंग।
ये रेट्रोफिटिंग हुआ। तीसरा तीसरा है ग्रीन फील्ड। ग्रीन फील्ड का मतलब है आप नया क्षेत्र लेके आए, है ना, नया क्षेत्र, नई जगह। ये देखो हाथ पे नया क्षेत्र बसा दिया ना, अलग से नए एरिया पे आपने सब कुछ दोबारा से डेवलप किया। तो ग्रीन फील्ड के लिए शहर के आसपास के खाली क्षेत्र को आपने विकसित करने के लिए नई प्लानिंग बनाई, उसका फंडिंग किया, उसका फिर इंप्लीमेंटेशन किया। ग्रीन फील्ड से याद रखना, लो हाथ में लेके आया है, बिल्कुल नया है। शहर के आसपास नया क्षेत्र आइडेंटिफाई करेंगे, उसके लिए प्लानिंग करेंगे, फंडिंग करेंगे और उसको डेवलप करेंगे। तो एरिया बेस्ड आपका जो अप्रोच है, दो अप्रोच है आपका स्ट्रेटेजी का स्मार्ट सिटीज के अंदर। Area based approach, area based approach के अंदर तीन था, रीडेवलपमेंट, रेट्रोफिटिंग और ग्रीन फील्ड। फिर आया सेकंड पैन सिटी डेवलपमेंट, है ना, पैन सिटी डेवलपमेंट। इसके अंदर रहने की क्षमता, जो पूरा शहर है ना बेटा, पूरे शहर में देखो एरिया बेस्ड डेवलपमेंट में जो एरिया में प्रॉब्लम था उसी में हमने या तो रीडेवलपमेंट कर दिया, रेट्रोफिटिंग कर दिया, नया हमने ग्रीन फील्ड बना दिया। कुछ एक्टिविटी ऐसी होगी जो पूरे शहर के लिए होगी, उसमें क्या है, रहने की क्षमता में सुधार करने के लिए शहर के बड़े क्षेत्र में आप स्मार्ट सॉल्यूशन लेके आएंगे। जैसे आप एक विवेकशील यातायात प्रबंधन प्रणाली, आपका ज्यादा अच्छा ट्रैफिक मैनेजमेंट होगा, ओके, जिससे लोगों के आने जाने के समय बचे, ऐसा कुछ सॉल्यूशन करोगे। आपका जो वेस्ट है, अपशिष्ट जल का रिसाइकलिंग करोगे, वेस्ट का प्रॉपर डिस्पोज ऑफ करोगे, घरों में स्मार्ट मीटर लगाओगे, तो ये पैन सिटी अप्रोच है। हुआ क्या, सुनो अभी ये कहना क्या चाह रहा है। ये कह रहा है जो स्ट्रेटेजी है, जो रणनीति है स्मार्ट सिटीज के लिए, स्मार्ट सिटीज की जो रणनीति है दो कैटेगरी में आ गई। पहली एरिया बेस्ड, क्षेत्र आधारित, क्षेत्र आधारित रणनीति होगी। दूसरी है हमारी पैन सिटी, पूरे शहर के लिए पैन सिटी रणनीति, पैन सिटी पूरे शहर के लिए विकास की रणनीति हमने अपनाई। जो एरिया बेस्ड रणनीति थी इसके अंदर तीन थे, एक, दो और तीन। इसके अंदर क्या है, या तो हम रीडेवलपमेंट कर रहे थे, या हम रेट्रोफिटिंग कर रहे थे, या हमने ग्रीन फील्ड किया, ग्रीन फील्ड सॉल्यूशन लेके आए। इधर हमने किया पूरे शहर के काफी, या तो पूरा शहर या बड़े क्षेत्र में, या तो हमने पूरा ओवरऑल यातायात व्यवस्था को हमने इंप्रूव किया, है ना, या हमने क्या किया, जो उसका अपशिष्ट प्रबंधन किया, अपशिष्ट का बेहतर प्रबंधन किया, जल पुनर्चक्रण किया, जल पुनर्चक्रण किया। पूरे शहर के अंदर हमने बेहतर सुरक्षा व्यवस्था की, बेहतर सुरक्षा व्यवस्था की हमने। ये सब हमारे पैन सिटी का तो दो तरह का अप्रोच है बेटा, एरिया बेस्ड और पेन सिटी अप्रोच। अगर समझ में आया हो तो बताओ मुझे। बेटा स्मार्ट सिटी तो कहती है कि भूखे पेट नहीं सोने देगी। आइडिया तो देखो बेटा यही है। अभी अभी भी कोई भूखा पेट सो रहा है तो समझो स्मार्ट सिटी नहीं है, क्योंकि स्मार्ट सिटी तो आई इसलिए कि वो लिवेबिलिटी है, लोग वहां का जीवन स्तर बेहतर होगा। अगर बेहतर नहीं होगा देन क्वेश्चन मार्क है स्मार्ट सिटी के सामने। I also agree with you. Okay, बच्चे बोल रहे सर इंडिया में ये पॉसिबल नहीं है। ऐसा नकारात्मक एटीट्यूड भाई हमारा तो नहीं है। हमें तो लगता है कि शायद इंडिया में जब तक हम है इस धरती पे कुछ ना कुछ हमारा भी कंट्रीब्यूशन होगा। अच्छी सरकारों को चुनेंगे, हम भी अच्छे एफर्ट बनाएंगे, सिस्टम का हिस्सा हम भी है भाई, कुछ ना कुछ तो करेंगे, खाली हाथ तो बैठेंगे नहीं। चलो, तो दोनों प्रकार का जो डेवलपमेंट है, चाहे पेन सिटी डेवलपमेंट हो या एरिया बेस्ड डेवलपमेंट हो, दोनों के लिए हमें प्लानिंग बेटर करनी होगी, बेटर इंप्लीमेंटेशन करना होगा, फिर जो हम काम कर रहे हैं उसको मॉनिटर करना होगा और हमें पैसा लाके देना होगा। यानी कि क्या हुआ, आपका जो स्मार्ट सिटी का पूरा रणनीति है, स्मार्ट सिटीज का जो टो, टोटल आपने जो रणनीति बनाई, उस रणनीति के लिए जरूरत किसकी है बेटा? बेटर प्लानिंग की, अच्छी योजनाएं बनानी होगी, कैसे करेंगे ये काम। दूसरा, फिर उसका क्रियान्वयन कैसे करेंगे, सेकंड पॉइंट होगा। थर्ड पॉइंट होगा कि उसका हमें निगरानी करनी होगी कि जो काम हो रहा है वो सही से हो रहा है या नहीं। और चौथा, उसको पैसे की जरूरत होगा, वित्त पोषण करना होगा। यानी कि जो ये आपने पढ़ा, इन दोनों काम के लिए आपको तीन चार चीजों की रिक्वायरमेंट है। बेटर प्लानिंग, अच्छा नियोजन, फिर से लिख लेता हूं। दूसरा, आपके पास अच्छा क्रियान्वयन होना चाहिए। तीसरा, आपके पास उसकी निगरानी की व्यवस्था होनी चाहिए। और चौथा, आपके पास पैसा होना चाहिए। तब तो भाई ये चलेगा भी, है ना। सिर्फ बातें कहने से, कंसेप्ट कहने से ऐसा नहीं होगा। बिल्कुल वैसा ही है कि मैं ias बनूंगा, मैं आईपीएस बनूंगा, ऑल इंडिया रैंक वन ला दूंगा, फोड़ दूंगा, तोड़ दूंगा, है ना, आसमान में छेद कर दूंगा, तबीयत से पत्थर उछालो तो यारो, है ना। सिर्फ बातें ही कर रहे हैं, कोई प्लानिंग नहीं, उसका कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं, उसका कोई इवैल्यूएशन नहीं, तो फिर तो वही वाली बात है। फिर चाहे सरकार हो या आप हो या मैं हूं, सब बराबर ही है।
ठीक है, पढ़ो इसको एक बार। आगे चलते हैं। अभी स्मार्ट सिटीज का जो इंप्लीमेंटेशन कैसे हो रहा है, है ना, कैसे इंप्लीमेंटेशन करना है। देखो देखो स्मार्ट सिटीज के जितने भी प्रपोजल आए हैं उनको इंप्लीमेंट करने के लिए शहरों को आपको एक सीईओ देना पड़ेगा, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ होता है। स्मार्ट सिटी का होता है सीईओ और एक ias अधिकारी ही होता है। मतलब आप में से कुछ लोग जब ias बन जाओगे, हो सकता है देश के किसी ना किसी स्मार्ट सिटी के सीईओ हो, यानी कि जो ये पूरा प्रोजेक्ट है, ये पूरा प्रोग्राम है, इसका इंप्लीमेंटेशन का एक सीईओ होता है, स्मार्ट सिटी सीईओ। जैसे जयपुर के स्मार्ट सिटी का सीईओ एक ias officer, Udaipur smart city का, Lucknow smart city, Kanpur smart city, Pune smart city, सब में एक ias ऑफिसर बैठा है। ओके, उसकी अध्यक्षता में सरकार एक एसपीवी का गठन करती है, स्पेशल पर्पस व्हीकल, एसपीवी बोलते हैं, विशेष प्रयोजन वाहन। और इसके बोर्ड में अब जो आपका स्मार्ट सिटी का ये पूरा बोर्ड है, उस उसका अध्यक्ष तो कौन होता है, सीईओ, और उसके अलावा केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकारों से कुछ नॉमिनेटेड व्यक्ति होते हैं इस पूरे काम को इंप्लीमेंट करने के लिए। समझे आपको, आपकी ताकत स्मार्ट सिटीज में आपका काफी बड़ा रोल हो सकता है। वो बात अलग है आप काम करना चाहते हो या नहीं। कई बार तो क्या होगा, पूरा शहर खुद गया है ना। स्मार्ट सिटी के नाम पे मैंने जो देखा है, मेरा खुद का एक्सपीरियंस, स्मार्ट सिटी के नाम पे पूरा शहर खोद के रख दिया और चार सालों से खुदाई पड़ा है। अब वो पता नहीं कितना रीडेवलपमेंट कर रहे हैं, रेट्रोफिटिंग के फेज में है, रीडेवलपमेंट में पता समझ में नहीं आ रहा। तो ये क्या है, तो जो एसपीवी है, ये एसपीवी जो बनाया गया एक सीईओ के नेतृत्व में, चीफ एग्जीक्यूटिव क्या काम करेगा, वो डिसीजन मेकिंग करेगा, उसको प्लानिंग बनानी होगी, डिजाइनिंग करेगा और इंप्लीमेंटेशन का काम आपके एसपीवी का ही है। ये स्पेशल पर्पस व्हीकल, ये सारे काम हैं, डिसीजन मेकिंग, प्लानिंग का, डिजाइनिंग का और इंप्लीमेंटेशन का। इंजीनियर्स बुलाएंगे, है ना, बिठाएंगे, भाई बताओ कहां कहां से पाइपलाइन जा रही है, कैसे कर सकता है, कितना आजू बाजू के मकान तोड़ने हैं, कितनी चौड़ी सड़क करनी है, कैसे हम अच्छा मैनेजमेंट करेंगे, गवर्नेंस को, वो पूरा होता है वहां पे।
ये बेटा बहुत अच्छी ये बहुत अच्छी स्लाइड है, बहुत ही उम्दा स्लाइड है। ये है वाई स्मार्ट सिटीज, क्यों चाहिए मुझे स्मार्ट सिटी। ये देखो, मुझे स्मार्ट सिटी क्यों चाहिए, नजर आ रहा है आप लोगों को? बताना मुझे एक बार, नजर आ रहा है क्या? ये जूम जूम करता हूं फिर, वरना मैं इसको अभी नजर आ रहा होगा, अभी नजर आ रहा होगा। सुनो, ये लो, नजर आया अभी? जल्दी से बताओ, नजर आ रहा है क्या? अरे थोड़ा तो बड़ा करो यार, अभी तो बड़ा भी कर दिया मैंने, मुझे तो खुद नजर आ रहा है यार, कैसी बात कर रहे हो, क्यों नहीं नजर आएगा? बहुत अच्छी स्लाइड है। इसकी एक बार पिक्चर क्वालिटी मुझे नजर आ रहा है, मेरे फोन में ठीक समझ में आ रहा है। एक बार फुल स्क्रीन पे, अदरवाइज तो मुझे सुन लो, पीडीएफ आपको मिलने वाला है, ये पीडीएफ आपको मिलेगा। सुनो, या मैं एक काम कर लेता हूं, इसको और बड़ा कर लेते हैं, एक एक करके दिखा देता हूं मैं आपको। ये देखो, अभी देखो, अभी इट्स फाइन मेरे हिसाब से, अभी ठीक, अभी ठीक है, अभी ठीक है ना, अब ठीक है। देखो इसने क्या बोला, बहुत अच्छा है बेटा, इससे कुछ क्वालिटी वाला प्रोडक्ट निकाल के लाएंगे। इसने कहा जो हमारा भविष्य है, जो 21वीं शताब्दी का हमारा भविष्य है, वो हमारे तीन मेजर ट्रेंड है जिन पे डिपेंड है। पहला है ग्रोविंग इनइक्वालिटीज, हमारे व्यवस्था में, हमारे समाज में असमानताएं बढ़ती जा रही है। ओके, पहला है ना, जो हमारा फ्यूचर है वो किस पे डिपेंड करेगा, हमने इस वाली प्रॉब्लम का कैसे सॉल्यूशन किया जो व्यवस्था के अंदर असमानताएं है। दूसरा, दूसरा हमारा सामने जो प्रॉब्लम है वो चेंजिंग क्लाइमेट, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसको हम कैसे टैकल कर रहे हैं। दूसरा मुद्दा ये डिसाइड करेगा हमारा भविष्य कैसा होगा। तीसरा मुद्दा इसने बोला कि हमारा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0, उसका हम कितना बेहतर इस्तेमाल कर पा रहे हैं, इस पे डिपेंड करेगा 21वीं शताब्दी का भविष्य। फिर से याद रखना, I R 4.0, अरे भाई ये तो घूम ही गया, ये चक्कर आ गए भाई, इसको इसको संभालो भाई कोई, क्या किया इसने। चलो, दूसरा है चेंजिंग क्लाइमेट और तीसरा है ग्रोइंग इनइक्वालिटीज।
चले, अब ये क्या कहता है, तो ये जो समस्याएं थी हमारी, इन समस्याओं का समाधान कैसे होगा? जो इनइक्वालिटीज है उसको दूर करना होगा इंक्लूजन से, समावेशन से। जो आपके गैप्स बढ़ रहे हैं सोसाइटी में उनको इंक्लूसिव करना होगा, गैप्स को भरना होगा। गैप्स नहीं भरोगे तो दिक्कत होगा। दूसरा, एंगेजमेंट, लोगों को एंगेजिंग बनाना होगा, पार्टिसिपेशन बढ़ाना होगा। रेजिलिएंट, रेजिलिएंट मतलब वो लोचशील होना चाहिए। पता चले एक एक बाढ़ आई, आपका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बह गया, वो सामना करने की क्षमता होनी चाहिए। वो अडेप्टेबल हो, वो आपका जो अडेप्टेबिलिटी बढ़ानी होगी। आपको हेल्दी अर्बन एनवायरनमेंट देना होगा, रिसोर्स का कंजर्वेशन करना होगा, तभी क्लाइमेट चेंज से बचोगे। रीजनरेशन करना होगा और आपको अच्छी कनेक्टिविटी देनी होगी, सेफ्टी सिक्योरिटी देनी होगी, रेस्पॉन्सिबल टेक्नोलॉजी, तकनीकें ऐसी होगी जवाबदेही तकनीक होगी, और मोर फ्रॉम लेस, कम संसाधनों का इस्तेमाल करेंगे और ज्यादा रिजल्ट लेके आएंगे। अगर ये हमने कर लिया तो हमारी इन तीनों समस्याओं का समाधान हो जाएगा। किस किस का? पहला इनइक्वालिटीज का, सेकंड क्लाइमेट चेंज का, और ये फोर्थ है सी वाला इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0। अब ये क्या कहता है, ये जो सारी की सारी जो समाधान है, ये देखो, ये सारे का सारा समाधान क्या है इसका, अगर हमने ये मैनेज कर लिया तो शहर रहने लायक हो जाएंगे, इकोनॉमिकली एबिलिटी उनकी बढ़ जाएगी, वो सस्टेनेबल होंगे। तो यही तो हमारा स्मार्ट सिटी मिशन है भाई, ये पूरा का पूरा ही हमारा स्मार्ट सिटी है। क्यों चाहिए हमें स्मार्ट सिटी? इनइक्वालिटीज का सॉल्यूशन है, क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकता है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 का आउटकम दे सकता है, लिवेबल बनाएगा आपके शहरों को, इकोनॉमिक एबिलिटी जनरेट करेगा, उनको सस्टेनेबल बनाएगा। इसलिए जरूरत है मुझे, आपको, इस देश को, दुनिया के बहुत सारे देशों को स्मार्ट सिटीज की। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही स्मार्ट सिटीज है, अमेरिका में भी स्मार्ट सिटीज के कंसेप्ट है। जल्दी से बताओ, क्या ये पॉइंट समझ में आ गया? पीडीएफ भाई टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा बच्चा। यार ये ये आंसर राइटिंग में आना जरूरी है, है ना दोस्तों, ये आंसर राइटिंग में नहीं डालोगे तो मजा नहीं आएगा। चले, तो अब देखते हैं हमारे स्मार्ट सिटीज के सामने चैलेंजेस कौन कौन से हैं। स्मार्ट सिटी के सामने चैलेंजेस, पहला, स्मार्ट सिटी मिशन का क्रियान्वयन की धीमी प्रगति, स्लोली चल रहा है ना, कछुए की चाल से चल रहा है, स्लोली है ना, स्लो प्रोग्रेस है इसमें, स्लो प्रोग्रेस है। राम जाने क्यों है, ओके अभी देखेंगे क्यों है, उस उस स्लो प्रोग्रेस के भी देखेंगे। यह चिंता का विषय है। कुल मिलाकर छह साल हो गए, 2015 में लॉन्च किया था, 21 में हम आ गए, अभी के तक हमारे 100 में से 50% में भी से भी कम परियोजनाओं को पूरा किया गया था। एक चैलेंज तो ये है स्लो प्रोग्रेस। स्मार्ट सिटीज को जैसे आगे बढ़ना चाहिए था वैसे आगे नहीं बढ़ रही। कारण क्या है वो जानेंगे, ये चिंता है हमारी पहली चिंता। दूसरा, इसका मैनेजमेंट। आपने एसपीवी बना दिया, उसके अंदर सीईओ बिठा दिया, उसका बोर्ड बना दिया, आईएएस ऑफिसर बिठा दिया, आप काम नहीं कर रहा भाई ये ढंग से नहीं काम कर रहा। तो उदाहरण के लिए आपका जो पणजी है, है ना, 2016 में ही वहां फास्ट सबसे पहले राउंड, मतलब 2016 में ही चुन लिया गया था पणजी को, गोवा। फास्ट ट्रैक राउंड के दौरान चुने गए शहरों में से एक था। आपने स्मार्ट सिटीज घोषित कर दिया और एक साल तक आपका एसपीवी, ये देखो एक साल एसपीवी ने एक साल से अधिक समय तक बिना बोर्ड के काम किया, इसमें कोई था ही नहीं, नाम का एसपीवी, बोर्ड के चार पद आज तक खाली पड़े हैं। क्यों करनी है भाई फिर हमें ऐसी घोषणा, क्या दिक्कत है, मतलब किस चीज की जल्दबाजी है हमें? ओके, वही है, हमने बोल दिया, हमने डिसाइड कर लिया, घर वालों को बोल दिया 2019 में ही हम ias करेंगे, 2024 तक भी बोल रहे हैं अभी हमने तैयारी शुरू नहीं किया। अरे तो तैयारी शुरू नहीं किया तो घर वालों को बोला कहां है कि हम ias बनेंगे? आ, जिस दिन तैयारी करते उस दिन बोलते हैं हम हम ias बनने की तैयारी कर रहे हैं, हम आईपीएस बनेगा। तो आ, अगर आपका लैक ऑफ कमिटमेंट है, वो कारण कुछ भी हो सकते हैं। जिस घर वालों को तभी बोलना, भाई देखो घर वाले बड़े इंपेशेंट हो जाते हैं कई बार, उनका सब्र का बांध टूट जाता है। वो आप आप अगर व्हाट्सएप के अंदर आपने घर वालों को बोला यूपीएससी की पढ़ाई कर रहा है, व्हाट्सएप के अंदर चैट भी देख रहा है ना, उनको लगेगा अरे भाई पढ़ाई कर रहा है अपना बच्चा। शाम को ही पूछेगा बेटा आज क्या क्या पढ़ा, फिर आप बोलोगे आंख बंद करके तीन चार किताबों के नाम, अरे लक्ष्मीकांत पढ़ा पापा आज, ठीक है, पापा को नहीं पता, मम्मा को भी बोल दिया लक्ष्मीकांत चल रहा है, अरे व्हाट्सएप, अरे नहीं इन दिनों व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है।
बोर्ड के चार पद अभी भी खाली है। 2016, 17, 17, 18 के दौरान अपना जो आपका इसका रिटर्न भेजना था, स्टैट्यूटरी रिटर्न दाखिल करने में विफलता सहित इसका ऑडिटिंग में भी प्रॉब्लम हो गया, ऑडिटिंग का दिक्कत। दूसरा, डेटा की अपर्याप्त समझ, है ना। आपको स्मार्ट बनाना है, टेक्नोलॉजी का यूज करना है, आपको अपने शहर के चप्पे चप्पे के बारे में, शहर की हर कहां से क्या है, कितना कुछ है, कितने लोग हैं, कौन कौन सी एक्टिविटी हो रही है, सब कुछ आपके पास डेटा बहुत चाहिए। अब डेटा तो आ गया, अब मैं मेरे पे डेटा यूज करना ही नहीं आ रहा, समझ गए? डेटा आ गया, डेटा यूज करना नहीं आता, तो प्रॉब्लम है डेटा की समझ ही नहीं है, क्या करें? ये डेटा तो आ गया, करूं क्या? सर्वे करा लिया, दस काम करा लिया, आपके फाइल पे फाइल आई जा रही है। दिक्कत क्या है? डेटा की समझ नहीं है। प्रभावी समाधान प्रदान करने के लिए इसका विश्लेषण कैसे करें? डेटा तो आ गया बहुत सारा, मैंने भी 170 पेज का रिपोर्ट पढ़ के आपको दिया, आपको अगर मैंने वो रिपोर्ट दे देता आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला था। सेम दिक्कत यही है, आपका जो स्मार्ट सिटी का जो पूरा बोर्ड है या उसमें आपने जिन एम्प्लॉइज को एम्प्लॉय किया है उनको डेटा को एनालिसिस करना नहीं आता भाई। कई बार होता है ना, जब कुछ समझ में नहीं आता, जब भी किताब खोलते हो तो आंखें, अरे चाय पिलाओ भाई, समझ में आना बंद हो जाता है, आंखों में तेल छा जाता है, धुंधलापन आ जाता है, नींद बहुत आती है। सेम वैसा ही हो रहा है, डेटा आ गया, समझ आता ही नहीं है, उसको डेटा एनालिसिस करने में ट्रेंड नहीं है। प्रॉब्लम ये नहीं है आपने अपने एम्प्लॉइज को ट्रेंड ही नहीं किया, उनको कुशल ही नहीं बनाया कि भाई डेटा आएगा उसको ऐसे एंट्री करनी है, वो ऐसे रिजल्ट देगा, उसको ऐसे उसको आपको आउटकम निकालना है। लेकिन अभी इसका समाधान क्या है, सरकार ने ministry of housing and urban affairs ने टाटा ट्रस्ट के साथ मिलकर शहर के डेटा अधिकारियों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करना शुरू कर दिया है। अभी प्रशिक्षण देना शुरू कर रहे हैं डेटा को यूज कैसे करना है। ओके, अरे कोई परेशानी तो नहीं हो गई ना? फिर दिक्कत है फाइनेंस की, प्रॉब्लम है क्या, ये केंद्र प्रायोजित योजना है, केंद्र प्रायोजित योजना है, कुछ पैसा सेंटर डालेगा, केंद्र प्रायोजित योजना, पैसा कुछ सेंटर से आएगा प्लस स्टेट गवर्नमेंट को भी डालना होगा। चलो, तो वित्तीय आंकड़ों के विश्लेषण से पता चलता है कि केंद्र के साथ साथ अधिकांश राज्य और स्थानीय राज्यों को धन जुटाना और उन्हें एसपीओ को ट्रांसफर करना और कुशलतापूर्वक इस्तेमाल करना मुश्किल हो रहा है। पैसा नहीं रेज कर पा रहे भाई, फंड नहीं लेके आ पा रहे, पैसा नहीं आएगा। पैसा नहीं आएगा तो क्या होगा? हो सकता है रेट्रोफिटिंग करना शुरू कर दिया, मकान ढा दिया, पड़ा ही है दो साल तक, पैसा नहीं है। प्रौद्योगिकी आ जाओ, आपका जो पूरा जो पैन सिटी डेवलपमेंट है, है ना, एरिया बेस्ड डेवलपमेंट और पैन सिटी डेवलपमेंट दोनों में ही टेक्नोलॉजी रिक्वायरमेंट है। आपको अपनी सड़कों को कुशल बनाना है, सेफ बनाना है, आपको स्मार्ट मीटरिंग करनी है, लोगों को स्मार्ट सॉल्यूशन देने हैं, उसके लिए चाहिए आपको तकनीक। तो स्मार्ट सिटी जो सेंसर है और नेटवर्क से जुड़े जो उपकरण और सिस्टम है उन पर भरोसा करते हैं। टोटली ये आपका आईसीटी बेस्ड होगा, बड़े मात्रा में डेटा उपलब्ध होगा। अब बहुत सारे आपके साइबर क्रिमिनल्स है, हैक कर लेंगे आपके पूरे सिस्टम को। बहुत सारा बॉलीवुड मूवी देखा होगा, पूरा सिस्टम, पूरा सिटी का वाटर ग्रिड का, इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड को हैक कर लिया और फिर सरकार से पैसा मांग रहे हैं कि फटाफट दे दो वरना कोलैप्स कर देंगे आपके सिस्टम को पूरा। दिक्कत होगा ये। बहुत सारा डेटा उत्पन्न होगा साइबर अपराधियों के द्वारा, उसका हैकिंग किया जा सकता है, उसमें ब्रीच की जा सकती है, आपकी गोपनीय जानकारी होगी वहां पे और आपका जो एक्सेस होगा वहां पे पहुंच बंद कर देगा, सुरक्षा कैमरों तक अवैध पहुंच हो जाएगी। ये पूरा ये प्रॉब्लम है भाई। साइबर सिक्योरिटी अपने आप में बड़ा चैलेंज है, साइबर सिक्योरिटी। और दिक्कत यह है जब तक आईसीटी पे नहीं जाओगे तब तक आपका फुल्ली फंक्शनल स्मार्ट सिटी भी नहीं होगा भाई, ये दिक्कत भी है, प्रौद्योगिकी समस्या है। अब मुद्दा यह है फिर करे क्या? कुछ तो चीजें हमें समझ में आ गया, हमें अपना ज्यादा सेफ आईसीटी सिस्टम बनाना होगा, मैनेजमेंट को बेटर करना होगा, फंड को रेज करना होगा, जो एसपीवी है वो प्रॉपर तरीके से काम करे। ये समस्या तो पता चल गई, अभी नया क्या करना है? देखो जो चारों प्रॉब्लम थी वो उसी का काउंटर कर दो, सॉल्यूशन भी है। और क्या करना है, कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच क्या है? देखो आपके, आपको स्मार्ट सिटीज के लिए एक लॉन्ग टर्म अप्रोच अपनानी पड़ेगी, है ना। आप सोचो पांच साल, पांच साल के अंदर आप हंड्रेड या टू हंड्रेड स्मार्ट सिटीज बनाओगे, नो। लॉन्ग टर्म अप्रोच है। शहर का अपना एक इतिहास होता है, कुछ शहर आपके 200, 300, 400 साल पुराने हैं, उनका अपना सेटलमेंट है, उसको आप वापस से चेंज करोगे, यू नीड टाइम। तो इन्होंने बोला है कि बहुत ज्यादा जल्दबाजी हमें इन प्रोजेक्ट्स में नहीं दिखानी, धीरे धीरे हमें एक लॉन्ग टर्म अप्रोच लेके चलना पड़ेगा। पहला तो स्मार्ट सिटी मिशन एक दीर्घकालिक कार्यक्रम होना चाहिए। वर्तमान में परिकल्पित पांच या छह सालों में आप स्मार्ट सिटीज डेवलप करोगे नहीं। अभी भी पता चला है पचास प्रतिशत से कम में भी काम पूरा नहीं हो पाया और ऑलरेडी हमें सात साल हो गए। पहली बात तो पहले से ही लॉन्ग टर्म लेके चलो। दूसरा, शहर के विकास के निम्न स्तर पे, आज हमारे भारत के जितने भी शहर है वो विकास के डेवलपमेंट के अभी बॉटम पे ही खड़े हैं, आप उनको वहां लेके आना चाह रहे हो, यू नीड टाइम. तो विकास के निम्न स्तर पे है, शासन की गुणवत्ता नहीं है और कस्बों और शहरों के सामने आने वाली सामाजिक और आर्थिक अपनी समस्याओं को देखते हुए अगर आपको चेंज भी करना है तो then you need long time. आपको सोशो इकोनॉमिक बहुत सारे चेंजेस करने होंगे, उसके लिए समय की रिक्वायरमेंट है, पैसा भी चाहिए, वो भी नहीं है। और क्या है, अभी तक जितनी स्मार्ट सिटीज देखी है हमने, आपने बोला ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी पैसा देगी प्लस स्टेट गवर्नमेंट भी पैसा देगी। अब स्टेट गवर्नमेंट की माली हालत ठीक ही नहीं है, कहां से पैसा लेके आएगी? तो इन्होंने बोला, और आपका यूएलबीज है, अर्बन लोकल बॉडीज है, आपकी नगर पालिकाओं की आपने देखा है देश के अंदर कितनी नगर पालिकाएं आर्थिक रूप से अपना इतना रेवेन्यू जनरेट कर लेती है कि वो अपने सिटी की और जो उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज है उसको अच्छे से परफॉर्म कर पा रही है। गिनी चुनी बताओ। अभी आपने देखा होगा म्यूनिसिपल बॉन्ड्स भी जारी किए हैं फंड रेज करने के लिए, लेकिन कितनी है, कौन उन बॉन्ड को खरीद रहा है? पहले से ही खराब प्रदर्शन है, सबको पता है म्यूनिसिपल बॉन्ड खरीदेंगे पैसा डूब सकता है हमारा। तो आपका यूएलबीज की आर्थिक रूप से तंगी है और समाज का एक बहुत बड़ा हिस्सा गरीब है, और आप चाहते हो कि रैपिड चेंज आ जाए, अचानक से ही रैपिड चेंज हो, अरे सोशल अनरेस्ट हो सकता है। आप रेट्रोफिटिंग रीडेवलपमेंट कर रहे हो उस क्षेत्र, वो खाली पड़े क्षेत्र तो है नहीं, ग्रीन फील्ड तो था नहीं, आपने सब कुछ नया बसा दिया। रेट्रोफिटिंग और रीडेवलपमेंट कर रहे हैं, लोग उसका विरोध भी कर सकते हैं अगर आपने प्रॉपरली टाइम से करके ना दिया। और चलो आपने बल के बूते पे दबा भी लिया, तो कभी तो पूरा करके दोगे ना, लोग कितना पेशेंस रखेंगे।
तो गरीब वर्ग है, आपके यूएलबीज की आर्थिक हालत खराब है, तेजी से बदलना संभव है, तो सरकार को अवास्तविक वादे करने से बचना चाहिए। ये एक रिपोर्ट पढ़ा रहा हूं बेटा, है ना, रिपोर्ट पढ़ा रहा हूं कि स्मार्ट सिटीज के ऊपर जो रिपोर्ट आई है वो क्या कहती है। हमें रियलिस्टिक कमिटमेंट करना होगा। आप 10 साल बोलो, 15 बोलो, 20 बोलो, प्रॉपर प्लान बनाओ, कहां से पैसा लाओगे। बस बोलने के लिए बोल दिया ias करना है, 10 साल तक भी रिजल्ट नहीं देना, क्यों? पढ़ाना तो है ही नहीं, तो जो पढ़ेगा नहीं रिजल्ट कहां से देगा। ठीक है, और क्या है उसके बाद? अब हमने एक चीज और देखी, चलो जो आपने स्मार्ट सिटीज डेवलप, आपने कुछ स्मार्ट सिटीज बना ली, अब आपकी सिटी तो वो स्मार्ट थी, अगर वो स्मार्ट सिटी बना ली और आपने बोल दिया ये सिटी हमारी स्मार्ट सिटी है, इसमें अच्छा काम हो गया, जैसे ही अर्बन फ्लड आई उसकी व्यवस्था खाली होगी, कोई हल्का सा भी डिजास्टर आया वो कोलैप्स हो गया। इसका मतलब ये है कि स्मार्ट सिटी एकमात्र, आपको स्मार्ट सिटी के अलावा भी अदर प्रोजेक्ट्स पे काम करना होगा। तो कह रहे हैं शहर की आवश्यकता को पूरा करने के लिए अधिक परियोजनाओं की पहचान की जानी चाहिए। अगर स्मार्ट सिटी से भी सॉल्यूशन नहीं हुआ तो समझो you need more projects. ये लो, इसने कहा तब आपको और ज्यादा प्रोजेक्ट्स पे भी काम करने की जरूरत है। जैसे 2021 में जो इस साल जो गया है, मानसून के मौसम के दौरान देखा गया कि बहुत सारे स्मार्ट सिटीज का जो वाटर ड्रेनेज था वो वाटर लॉगिंग की समस्या से ग्रस्त निकला, जबकि आपका तो होना ही नहीं चाहिए था, स्मार्ट सिटी बनाई थी आपने, फिर ये प्रॉब्लम क्यों आई? तो यानी कि हमें कुछ अलग प्रोजेक्ट्स भी और और ज्यादा प्रोजेक्ट चलाने की आवश्यकता है ताकि प्रॉब्लम को टैकल कर सके। दूसरा, एसपीवीज है और जो अर्बन लोकल बॉडीज है उसके जो कर्मचारी है उनको उनके अंदर मैनेज मैनेजरियल स्किल डालने के लिए, उनके अंदर कुछ फाइनेंशियल स्किल डालने के लिए वी नीड ट्रेनिंग प्रोग्राम अभी कर भी रही है। Ministry of housing and urban affairs ने टाटा ट्रस्ट के साथ मिलकर ये काम शुरू किया कि अभी हम क्या करेंगे, अपने स्मार्ट सिटीज के जितने एम्प्लॉई हैं, म्यूनिसिपल एम्प्लॉई है, उनको ट्रेनिंग देना शुरू करेंगे ताकि डेटा को वो समझ सके, उसको एनालिसिस कर पाए। प्रशिक्षण की जरूरतों को ठीक से पहचाना जाना चाहिए, किन किन क्षेत्र में प्रशिक्षण देना है। एसपीवी को पर्याप्त धन चाहिए, प्रशिक्षित कर्मी चाहिए, उचित इनको इक्विपमेंट चाहिए और सहायता प्रदान की जानी चाहिए। इन्होंने बोला ट्रेनिंग भी देनी है तो पहले वो एरिया आइडेंटिफाई करो जिसमें ट्रेनिंग देने की ज्यादा जरूरत है। पता चल गया ट्रेनिंग ऐसी ऐसी जनरल ट्रेनिंग दे दी, मुद्दा स्पेसिफिक था।
क्या मतलब हुआ? मैं आऊं आके यहां आपको दस किताब geography की पढ़ा के चला जाऊं, समझो इस बात को ऐसे समझो, मैं आऊं दस किताब पढ़ा दूं, मैंने ये वाला एनसीईआरटी पढ़ा दिया, मैंने खुल्लर भी पढ़ा दिया, समिंद्रा सिंह भी पढ़ा दिया, सब कुछ पढ़ा दिया, क्वेश्चन एक भी टैकल नहीं हो रहा आपसे, तो मेरे पढ़ाने का क्या मतलब हुआ? कहने को मैंने geography पढ़ाया, कहने को मैंने चार किताबें पढ़ाई आपको, क्वेश्चन लेकिन एक भी सॉल्व नहीं हुआ, क्या मतलब था मेरा पढ़ाने का और आपका पढ़ने का? It's better कि हम स्मार्ट वर्क करें जैसा कि अभी कर रहे हैं। बच्चे अक्सर मुझे बोलते हैं सर एनसीईआरटी का छठी वाला किताब पढ़ा दो। बेटा पढ़ा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये भी तो पढ़ लो, ये ज्यादा काम का है। कराएंगे बेटा, geography पीटी कराएंगे। तो ये स्मार्ट है आपका सब कुछ, स्मार्ट, स्मार्ट सिटी। अभी देखो इसने अब एक चीज और बोला, एक चीज और बोल रहा है कि हमें कॉम्प्रिहेंसिव, हम जितने एसपीवी बनाए हैं हमने स्मार्ट सिटीज के अंदर जितने भी एसपीज है, एसपीवीज है, उनका एम्पेरिकल स्टडी कराओ, वहां पे जाके फील्ड सर्वे कराओ और ये देखो कि जो एसपीवीज है उनका क्रियान्वयन में पीछे है, क्यों है, कारण पता करो, आइडेंटिफाई करो, वो गवर्नेंस का इश्यू है, वो फंड का इश्यू है या टेक्नोलॉजी का इश्यू है। आप एम्पेरिकल स्टडीज कराना शुरू कर दो अपने स्मार्ट सिटीज के एसपीवीज का, क्योंकि ये जिम्मेदारी हमने इनको दी है, एसपीवीज को सारी जिम्मेदारी है, इन पे स्टडी कराओ एसपीवीज को। हो सकता है एसपीवीज के स्ट्रक्चर को ही हमें चेंज करना पड़े, उसमें ही कुछ सुधार करने हो। और क्या कहते हैं, केंद्र और इससे भी ज्यादा राज्य सरकारों और अर्बन लोकल बॉडीज, जिसको यूएलबीज बोलते हो आप, नगर पालिका, नगर निगम, उनको धन जुटाने के लिए अधिक प्रयास करना चाहिए, अच्छा टैक्सेशन होना चाहिए और वित्त पोषण के वैकल्पिक स्रोत ढूंढने होंगे ताकि रेवेन्यू आ सके, क्योंकि पैसा नहीं आएगा स्मार्ट सिटी नहीं डेवलप होगा। ये पैसे का प्रोजेक्ट है बेटा। आ चाहे आपको एरिया बेस्ड डेवलपमेंट करना हो या आपको पेन सिटी डेवलपमेंट करना हो, जो आपकी स्ट्रेटेजी है, उसके लिए पैसा चाहिए। तो आप फंड रेज करो, या तो यूएलबीज को उतना स्ट्रॉन्ग बनाओ कि वो लोकल लेवल पे टैक्स लगा सके, अपने रेवेन्यू को रेज कर सके, या कोई अल्टरनेटिव सोर्स लेके आओ आप इनके लिए, बैंक से लोन दिलाओ, ये बॉन्ड जारी करे। बॉन्ड का तो फिर दिक्कत हो जाता है ना, आप अगर मेरे, मुझे पता है सामने वाले का क्रेडिबिलिटी कम है, मैं क्यों बॉन्ड खरीदूंगा, क्यों पैसे फंसाऊंगा अपने।
नगर पालिका का जो ऋण की क्षमता है उसको हमें टैप करना होगा। जैसे इन्होंने एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया कि जो अमेरिका के अंदर एक बैंक है, नॉर्थ कैसेट्स बैंक है ना, जितनी भी आपकी पूंजी परियोजना है वो क्या करता है, जो वहां की यूएलबीज है ना, यूएलबीज को अगर कोई पैसे की जरूरत होता है तो वो बैंक देता है, वहां उनको क्रेडिबिलिटी है। तो नॉर्थ कैस्केड्स बैंक पूंजी परियोजनाओं और उपकरणों के वित्त पोषण के लिए पूरा आपका वॉशिंगटन जो स्टेट है उसका जो लोकल गवर्नमेंट है उसको पैसा देता है। ये लो, वहां बैंक पैसे दे रहा है। आपका बैंक तो एक रुपया देने के लिए तैयार नहीं है किसी यूएलबी को, है क्या? आप खुद ही बताओ, आपका बैंक यूएलबी को पैसे देगा क्या? कि चलो दे देते हैं, दिल्ली नगर निगम को दस हजार करोड़ रुपए का लोन दे दिया, समझे? तो हमें उनको ऋण उगाने की क्षमता को टैप करना होगा। और क्या करें, तो वहां तो कितना भी कॉम्प्लेक्स आपका बोरोइंग सॉल्यूशन सब देते, जटिल जटिल उधार सॉल्यूशन भी देते। और ये क्या कह रहा है, अब जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या ए स्टेट गवर्नमेंट है वहां से एसपीवी को पैसा जा रहा है। अभी वो पैसा ट्रांसफर करने का प्रोसीजर थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, तो कह रहे हैं कि केंद्र से राज्य सरकारों और शहरी निकायों को एसपीवी, मतलब चाहे कोई भी दे रहा हो एसपीवी को पैसा, फंड ट्रांसफर करने की प्रक्रिया को आसान बनाना होगा। ओके, आपने जो बुनियादी ढांचा बनाया है आपने स्मार्ट सिटी के अंदर, उस संपत्ति को बनाए रखने के लिए ज्यादा से ज्यादा प्रयास करने होंगे, उसको मेंटेन रखना होगा, उसको सेफ रखना होगा, मेंटेनेंस करना होगा। और हर शहर के अंदर, ये बहुत अच्छी बात है, integrated command and control centre बनाने होंगे, integrated command and control centre बनाने होंगे, आई थ्री सी बोलते हैं इनको। इनको जैसे मास्को जैसे शहर में ये जो आपके integrated command and control centre है, पूरे वहां के ट्रैफिक को मैनेजमेंट करते हैं। ये कमांड एंड कंट्रोल सेंटर वहां के पूरा हेल्थ सर्विसेज को, वहां की सेफ्टी सर्विसेज को, जितनी भी सारी सर्विसेज है उनको इफेक्टिवली डिलीवर कर रहे हैं। तो हमें इंटीग्रेटेड कहां है कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को एस्टैब्लिश, और ये टोटल बेटा आईसीटी बेस्ड है, है ना, आईसीटी बेस्ड है, information and communication technology based है। अभी लंबा प्रयास करना होगा इसके लिए हमें।
और उसके साथ ही आपका डेटा बेस्ड है, आपकी स्मार्ट सिटीज में डेटा बहुत जनरेट होगा। स्मार्ट सिटीज है ना, लोगों का ट्रैफिक पे मूवमेंट का डेटा, जगह जगह कैमरे लगा होगा, पूरा ट्रैफिक कंट्रोल होगा, सब कुछ। वो डेटा को मैनेज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसलिए आपको साइबर सुरक्षित चाहिए, आपके स्मार्ट शहर को साइबर सिक्योर होना पड़ेगा। ये है आपका स्मार्ट सिटीज। अभी क्वेश्चन देखे, आ जाओ क्वेश्चन दिखाता हूं आपको। UPSC का क्वेश्चन देखो रे बाबा। भारत में नगरीय जीवन की गुणवत्ता का संक्षिप्त पृष्ठभूमि दीजिए और बताइए स्मार्ट सिटी का उद्देश्य क्या है और रणनीति क्या है। कितना आसान क्वेश्चन है। उद्देश्य क्या है? शहरों को लिवेबिलिटी को बढ़ाना, शहरों की लिवेबिलिटी को बढ़ाना। दूसरा उद्देश्य इकोनॉमिक, इकोनॉमिकली उनको क्या बनाना, इकोनॉमिक एक्टिविटी का सेंटर हो। तीसरा वो सस्टेनेबल हो। ये उद्देश्य है बेटा, तीन ही उद्देश्य है ये। क्यों चाहिए हमें स्मार्ट सिटीज? मैंने आपको बताया था 21वीं शताब्दी का तीन मेजर चैलेंज है। आपका इनइक्वालिटीज है, आपका क्लाइमेट चेंज है और I R 4.0 भी है। अगर उसको इस्तेमाल करना है, उसके रिजल्ट लेने हैं तो स्मार्ट सिटी ही सॉल्यूशन है और कोई सॉल्यूशन है ही नहीं। तो ये लिवेबिलिटी को इंप्रूव करती है, उद्देश्य लोगों का इकोनॉमिक ऑप्शंस प्रोवाइड करना, इकोनॉमिकली एबल हो वो और सस्टेनेबल हो। रणनीति हमारी दो तरह की रणनीति थी, एरिया बेस्ड अप्रोच है पहला, एरिया बेस्ड, एरिया बेस्ड की भी तीन है, रीडेवलपमेंट थी हमारी, रीडेवलपमेंट, रेट्रोफिटिंग और ग्रीनफील्ड पहला। सेकंड हमारा था pan city, pan city development, pan city development करना था। सेकंड स्ट्रेटेजी ये थी। क्या क्वेश्चन पूछा इसने, है क्या कोई क्वेश्चन में दम? हम कितना आगे तक घूम के आ गए, जल्दी बताओ। अभी समझ में आ रहा है या नहीं यार, लिख लोगे या नहीं ये बताओ यार। क्वेश्चन आसान लग रहा है या UPSC वाला या नहीं? देखो मैंने वो टॉपिक जो UPSC के बिल्कुल ट्रेंडिंग टॉपिक है उनको पकड़ के ना उनको ऐसा धोएंगे अगर एक भी दाग नहीं बचे। दाग का मतलब एक भी क्वेश्चन हमसे बच के नहीं जाएगा। अभी ये लिख के भेजना है भाई, ये आंसर है ना, ये लिखना है आपको, ये आंसर लिखना है।
ओके, अब ये एक हमारा देखो, ये आ, एक और क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटीज है, जब तक आपके स्मार्ट विलेजेस नहीं होंगे इसको जीवित नहीं रख सकते। क्योंकि देखो एक चीज बात बताओ, हमने सिटीज बनाए, हालांकि इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा मैं नेक्स्ट क्लास में, फिर भी आपको एक ओवरव्यू बता देता हूं। आपने स्मार्ट सिटीज बनाए, आप कभी तो सोचोगे ना हमने 2030 को टारगेट बन करके बनाया, 40 को बनाया, 50 को बनाया, लेकिन अगर गांव से कांस्टेंट आपके अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर पर प्रेशर बढ़ता चला गया तो स्मार्ट सिटीज काम कैसे करेंगे? वो तो फिर 10 साल बाद सेम पोजीशन हो जानी है। तो आपको क्या करना है, गांव को भी स्मार्ट बनाना होगा। अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर हम बना तो देंगे, रेट्रोफिटिंग, रीडेवलपमेंट, ग्रीन फील्ड सब कुछ कर लेंगे हम, लेकिन हमें साथ के साथ गांव को भी सेल्फ सस्टेनिंग यूनिट्स में कन्वर्ट करना होगा। इस वाले पार्ट पे हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक बात और बता देता हूं, अभी मैपिंग के मेरे बहुत सारे वीडियोस प्राइवेट हो गए, बहुत सारे बच्चे रेगुलर डिमांड कर रहे हैं सर मैपिंग। कल की जो 1:30 की क्लास है हम अफ्रीका कॉन्टिनेंट को, और इस बार संडे के दिन यूरोप कॉन्टिनेंट को, मैं संडे के दिन नहीं पढ़ाता लेकिन इस बार पढ़ाऊंगा। तो हमारी सैटरडे संडे क्लास होगी मैपिंग की कल और परसों। मंडे से फिर वापस से हम अपने मेंस के टॉपिक पे आ जाएंगे। ओके, ये देखो इस क्लास का आपको पीडीएफ मिलेगा, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है unacademy अंडरस्कोर naveen tanwar। बहुत अच्छा, दोबारा से unacademy ने 18 से 24 नवंबर के लिए फिर से ऑफर लेके आया है। आप मेरा कोड NAVEEN1 लगा के सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नवीन सर इस पूरी जर्नी में आपको गाइड करे, आपके मेंटोर बने, तो NAVEEN1 कोड यूज करना और आपकी जर्नी काफी आसान हो जाएगी, नो डाउट। जिसका भी geography ऑप्शनल है वो प्लस unacademy प्लस पे मेरा ऑप्शनल का कोर्स चल रहा है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और जिसका नहीं है और जो कंफ्यूज है कि जो क्या ऑप्शनल लेना है, आ जाओ, स्वागत है आपका मेरी क्लास में, आपको मजा आएगा, वो भी ले सकता है। ओके, उसके साथ ही अभी इवनिंग में 5 पीएम पर नैतिकता की अदालत में आज केस नंबर 7 लड़ा जाएगा और इस 7वें नंबर का केस का समाधान करेंगे। एक और केस देखेंगे 8वें नंबर का, फिर आगे बढ़ेंगे। नैतिकता की अदालत बच्चे काफी एंजॉय कर रहे हैं। आ, उम्मीद करता हूं 5 बजे आप सभी लोग आएंगे। अभी का जो session था वो यहीं एंड करते हैं, कल वापस से 1:30 मिलेंगे। इस बार संडे को भी क्लास होगी इवनिंग में 5 बजे तैयार रहना। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय, टेक केयर।